Hello friends, Rajora dress designs में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी ये peplum टाइप कुर्ती और जो इसके साथ मैंने धोती सलवार पहनी हुई है। अगर आपको धोती सलवार की कटिंग एंड स्टिचिंग देखनी है तो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ। और इस कुर्ती को बनाने के लिए मैंने 2.5 मीटर 2.5 मीटर कपड़ा लिया है, जो कि प्रिंटेड सिल्क कॉटन टाइप का फैब्रिक है। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए अब हम कुर्ती की कटिंग स्टार्ट करते हैं। मैं जिस भी मेज़रमेंट की कुर्ती बना रही हूँ उसका मेज़रमेंट मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूँगी। सबसे पहले हम कपड़े को 4 फोल्ड में बिछा लेंगे। उसके बाद 15 इंच का मार्क करके 15 इंच का एक्स्ट्रा हम ऊपर का पार्ट निकाल लेंगे, उसको अलग कट कर लेंगे, जिससे कि हम निशान लगाएंगे तो उसमें आसानी हो जाएगी। ऊपर के पार्ट की टोटल लेंथ तैयार 14 इंच है, 14 इंच है, तो इसलिए मैंने 15 इंच लिया, 1 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। अब हम इसकी जो शोल्डर है, शोल्डर का निशान लगाएंगे 6 इंच पे और जो नीचे से आर्म होल की साइड से निशान लगाएंगे 5.5 इंच पे। ये 1 इंच अंदर की तरफ जाएगा। ये 1 इंच हम अंदर की तरफ इसलिए लेते हैं क्योंकि जो हमारी प्रॉपर फिटिंग है चेस्ट की वो अच्छे से आ जाए। और इसका शोल्डर हम रखेंगे 7 इंच। इसके बस्ट का निशान हम लगाएंगे 8.5 इंच पे, जो कि 34 का फोर्थ पार्ट होगा। और कमर का निशान लगाएंगे हम 7.25 इंच पे, जो कि 29 का फोर्थ पार्ट है। ये जितना भी साइज है उसका निशान लगाने के बाद 2 इंच का हमने मार्जिन रख लिया है। अब ये जितना नेक बनाना है उसका निशान लगा के और आगे की साइड हाफ इंच, आधा इंच शोल्डर डाउन कर देना है। अब हमने शोल्डर डाउन करने के बाद में फ्रेंच कर्व की हेल्प से या वैसे भी हम इसको शेप दे देंगे अच्छे से, गोलाई से आर्म होल को राउंड शेप दे देंगे। ये जो हाफ इंच की शेप दी है ये फ्रंट आर्म होल के लिए शेप दी है। ये जो हमने निशान लगाए थे उनको कट कर लिया है। अब हम इसके जो कमर की साइड है उसको 1 इंच ऊपर की साइड से करते हुए इसको कट कर देंगे। अब बैक पार्ट को हटा देंगे, साइड में कर देंगे और जो फ्रंट पार्ट में आर्म होल में शेप दी थी उसको हम कट कर देंगे। ये हमारी कुर्ती का ऊपर का हिस्सा कट हो चुका है। और इस कुर्ती में मैंने ऊपर की साइड सिर्फ लाइनिंग लगाई है, लेकिन लाइनिंग पे मैंने बाद में कट किया था क्योंकि लाइनिंग के अंदर जॉइंट था जो कि। अब हम कुर्ती का नीचे का पार्ट कट करेंगे। उसके लिए मैंने ये कपड़े को 4 तह में बिछा लिया है। अब मैंने इंची टेप को बिल्कुल ऊपर कोने में रखा है और उससे 5 इंच राउंड करते हुए बिल्कुल इक्वली 5-5 इंच का राउंड सर्कल में निशान लगा दिया है, जिससे कि जो हमारी कमर है वो 7.25 इंच है। जो हमने कुर्ती पे 7.25 इंच का निशान लगाया था सेम उसी से हम इसको मिला के देखेंगे तो टोटल बिल्कुल 7.25 इंच ही आएगा।
जितना हमने कुर्ती पे निशान लगाया था सेम उसी तरीके से हमने इसके जो दूसरे का नीचे का पार्ट कट होगा उसके ऊपर निशान लगाना है। अब हम इसके नीचे की जो लेंथ है वो मार्क करेंगे। हमारी कुर्ती की टोटल तैयार लेंथ है 30 इंच, जिसमें से 14 इंच हमने ऊपर कट कर लिया है। उसके बाद हमारी बचती है 16 इंच, जिसमें से हम 1.5 इंच इसके लिए मार्जिन का जो मोड़ेंगे नीचे से उसके लिए एक्स्ट्रा ले लेंगे। तो इसको हम कट करेंगे 17.5 इंच की लंबाई पे। ये हमारा नीचे का घेरा कट हो चुका है। अब हम बाजू की कटिंग करेंगे। बाजू हम जैसे चूड़ीदार बाजू बनाते हैं उसी टाइप के बाजू बनाएंगे। बाजू की लेंथ हमने थोड़ी एक्स्ट्रा रखनी है। इसमें मैं 24 इंच इसकी लंबाई रख रही हूँ और उसमें 2 इंच एक्स्ट्रा नीचे से मोड़ने के लिए, सॉरी 1.5 इंच नीचे से मोड़ने के लिए। अब ऊपर से ये 3 इंच डाउन कर लेंगे और इससे फिर हम राउंड शेप दे देंगे, जैसे हम नॉर्मली स्लीव कट करते हैं। बाजू की मोरी हम रखेंगे 3 इंच और जो आर्म होल का निशान लगाया है उसको हम मोरी के जो निशान लगाया है उससे मिला देंगे। जो निशान हमने लगाए हैं हम उन्हीं निशानों के ऊपर से बाजू को कट कर लेंगे और फिर इसके फ्रंट आर्म होल की शेप देंगे। ये हमने हाफ इंच अंदर की साइड डीप करते हुए हम इसको निशान लगा देंगे और निशान लगाने के बाद इसको हम कट कर देंगे। ये हमारी बाजू भी कट हो चुकी है और हमारी कुर्ती भी कट हो चुकी है। अब हम इसकी स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हम नेक की कटिंग करेंगे। नेक की चौड़ाई हम रखेंगे 3 इंच और इसकी गहराई हम रखेंगे 7 इंच। ये नेक मैंने फ्यूजिंग पेपर पे बनाया है, लेकिन आप डायरेक्ट इसको लाइनिंग पे कट करके सीधा मेन फैब्रिक के ऊपर अटैच कर सकते हैं। मैंने फ्यूजिंग पेपर इसलिए यूज किया है क्योंकि जो इसका लाइनिंग का कपड़ा है वो थोड़ा सा हल्का है। गले की लंबाई और चौड़ाई का ये निशान लगने के बाद हम इसको अच्छे से मिला के फिर इसको शेप देंगे। और मैंने नेक की शेप है वो स्वीट हार्ट टाइप का नेक बनाया है। आप इस टाइप की कुर्ती में सिंपल राउंड नेक भी बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगता है। ये हमारे नेक की मार्किंग हो चुकी है। अब हम इसको कट कर देंगे। इसकी कटिंग होने के बाद हम फ्यूजिंग पेपर के ऊपर इसको ट्रेस करेंगे और फिर उसको अच्छे से निशान लगा के उसको भी हम कट कर लेंगे। ये जो नेक हमने कट किया है इसको बिल्कुल निशान लगाते हुए जो फ्यूजिंग पेपर उसके ऊपर पेन से बिल्कुल अच्छे से निशान लगा देंगे और फिर उसकी कटिंग करेंगे। और उसकी कटिंग करने के बाद इसको साइड में जैसे इसका 1-1 इंच मार्जिन रखेंगे। और ये इसको मैंने अस्तर के ऊपर लाइनिंग के ऊपर अच्छे से चिपका लिया है और फिर कपड़े के ऊपर जो मेन कपड़ा है उसके ऊपर सील दिया है। मेन कपड़े की साइड हमने सीधी रखनी है और पेस्टिंग वाला हमने उसके ऊपर अपोजिट रखना है। अब ये हमारा नेक बन चुका है और मैंने इसकी जो साइड फिटिंग है वो भी लगा दी है। इसका बैक नेक मैंने पहले से बना रखा था। अगर आपको वीडियो देखनी है तो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब मैंने इसकी बाजू की साइड फिटिंग भी लगा ली है और अब हम इसके बाजू को जोड़ देंगे।
हमारी बाजू लग चुकी है। इसके बाद हम इसका नीचे का पार्ट है जो घेरा है वो तैयार करेंगे। ये हम जो स्कर्ट है नीचे वाले वो इसको जॉइंट करेंगे ऊपर वाले टॉप पार्ट से, और इसको जब जॉइंट करेंगे तो हम ये ध्यान रखेंगे कि इसके जो बीच में वो नोचेज लगा लेंगे ताकि हमारा बैक और फ्रंट पार्ट दोनों अच्छे से लग जाएं। और ये हमारा घेरा लग चुका है और अब हम इसके नीचे को मोड़ेंगे, इसका जो नीचे का घेरा है उसको फोल्ड कर देंगे। घेरा फोल्ड होने के बाद हमारा जो ड्रेस है, कुर्ती है, वो कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.